वो गुलाम बड़े बुजदिल है जो कहते हैं क्रांति बड़ी मुश्किल है और क्रांति हर मुश्किल को आसान बना देती है। तानाशाह कितना भी मजबूत हो उसे खाक में मिला देती है। ये दारू के अड्डे, इसका नाम है बुद्धि विनाश केंद्र, जो बुद्धि को विनाश करता है। और हम चाहते हैं बुद्धि विकास केंद्र खुलने चाहिए। बुद्धि विकास केंद्र कौन है? विद्यालय, शिक्षा के केंद्र। हम जगह जगह मंदिर बना रहे हैं और ये कह रही है यूपी में काबा, यूपी में काबा। इससे नाराज होके बाबा ने नोटिस भिजवा दिया। ये अमृत काल नहीं है, इनका मृत काल चल रहा है, लोगों को मारने का काल चल रहा है, चाहे कोरोना के माध्यम से, नोटबंदी के माध्यम से। इसके लिए राम मंदिर बन रहा होगा पाखंडियों के लिए, आपको रोजगार मिलेगा क्या वहां?
बन रहा फिर
गाय माता गाय माता करते हैं, अगर इसको माता कहेंगे तो सांड को क्या बाप कहेंगे? कि ईवीएम मशीन पे पोलिंग नहीं होनी चाहिए, बैलेट पेपर होनी चाहिए। अरे भाई ज्ञानी होते तो भीख मांगते क्या, दान दक्षिणा मांगते हैं?
कौन भीख मांग रहा है?
मंत्र मारते कहीं से भी कुछ भी आ जाता। तूफानों से आंख मिलाओ, सैलाबों पर वार करो और पाखंडवाद का चक्कर छोड़ो, राष्ट्रवाद के साथ चलो।
दोस्तों, इससे पहले मैं इस शख्स का परिचय कराऊं, सबसे पहले इनको आप देखिए, ये वर्दी में हैं और आजकल ये आग उगलते हैं, modi सरकार की बखिया उधेड़ने का काम करते हैं। वो modi सरकार जो देश में राम मंदिर बना रही है, जो हिंदू राष्ट्र बनाने की कुछ लोग बात कर रहे हैं, और एक धीरेन्द्र शास्त्री भी आया है जो चमत्कार की बात करता है, चमत्कारी होने का दावा करता है। तमाम मुद्दों पर आज मैं नरेंद्र भाई नंदा से बातचीत करने वाला हूं। इनकी एक पार्टी भी है, पहले ये पार्टी फौज हुआ करती थी, अब उसी फौज को इन्होंने अब पार्टी में तब्दील कर दिया है। लेकिन बड़ा सवाल ये है नंदा भाई, आपने ये ड्रेस क्यों पहनी है?
देखिए, ये मेरी आज़ादी है। जैसे नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने आज़ाद हिंद फौज बनाई थी, उन्हीं से प्रेरित होकर मैंने जिंदाबाद क्रांति फौज बनाई, क्योंकि देश की सीमाओं के साथ साथ जवानों की देश के अंदर ज़रूरत है। जिस तरीके से बहन बेटियों की अस्मतें और इज्जतें लूट ली जाती हैं, उनके अधिकार छीन लिए जाते हैं, जाति और धर्म मजहब के नाम पर लोगों को मार दिया जाता है, तो ये राष्ट्र उससे नहीं चलेगा। ये राष्ट्र धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है, सभी को लेके चलेगा। सभी जाति धर्म मजहब के लोगों को जीने का अधिकार है यहाँ, सभी को अधिकार मिलना चाहिए।
तो सबका साथ सबका विकास तो हो रहा है ना देश में।
किसका साथ सबका विकास? ये जिस विकास की बात करते, विकास का पौधा लेके आए थे एक, समझे नहीं? उस पौधे का रोपण करने के लिए इन्होंने जो गड्ढा खोदना शुरू करा, गड्ढा खोदते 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 कुआं हो गया वो। जब भी कोई विकास की बात करता है ना, पूछता है इनसे कि विकास क्या किया, वो गड्ढे के पास अंदर। ये स्थिति है देश के अंदर। जो इनसे विकास के बारे में पूछ ले, शिक्षा के बारे में पूछ ले, स्वास्थ्य के बारे में पूछ ले, रोजगार के बारे में पूछ ले, समझे, सुरक्षा के बारे में पूछ ले, इन अधिकारों के बारे में अगर किसी ने बात कर दी तो ये समझ लीजिए कि बस उसके पीछे जितनी जांच एजेंसियां सब लग जाती हैं। तो ये स्थिति है देश की।
देश तरक्की कर रहा है, जी ट्वेंटी की अध्यक्षता कर रहा है, राम मंदिर बन रहा है, इसे विकास नहीं मानते हैं आप?
तो राम मंदिर से क्या काम धंधा मिलेगा? आप मुझे बता दो, किसको रोज़गार मिलेगा? मंदिर से रोज़गार मिलता है। शिक्षा के केंद्र खुलने चाहिए, स्वास्थ्य के केंद्र खुलने चाहिए, रोज़गार के केंद्र खुलने चाहिए, समझे नहीं? ये नहीं कि बुद्धि विनाश केंद्र खोल दिए जगह जगह। बुद्धि विनाश केंद्र कौन से हैं? ये दारू के अड्डे। इसका नाम है बुद्धि विनाश केंद्र, जो बुद्धि को विनाश करता है। और हम चाहते हैं बुद्धि विकास केंद्र खुलने चाहिए। बुद्धि विकास केंद्र कौन है? विद्यालय, शिक्षा के केंद्र, समझे नहीं?
संसद भवन बन रहा है,
जी, संसद भवन बनाने की ज़रूरत नहीं थी।
क्यों?
बनाने की जो ये संसद भवन में क्या जर्जर हो गया था? गिरने की स्थिति थी क्या?
तो सरकार संसद भवन क्यों बना रही होगी?
ये टूटने वाला था। अरे भाई, संसद भवन को बनाने का भी एक बहुत बड़ा इनके अंदर मन में कपट है। आपको पता होगा कि माननीय पूर्व प्रधानमंत्री आदरणीय बीपी सिंह जी ने जब उनकी सरकार थी तो उन्होंने बाबा भीमराव अंबेडकर को भारत रत्न देने का काम किया। उसके बाद क्या किया? उन्होंने इसी संसद भवन के प्रांगण में बाबा भीमराव अंबेडकर की मूर्ति लगा दी। अब इन्हें पाखंडियों की जो सरकार है, जो धर्म के नाम पे जो आतंक मचा रखा है इन्होंने इन्होंने क्या किया? इन्हें पता है कि उस संसद भवन के प्रांगण में से बाबा भीमराव अंबेडकर की मूर्ति तो हटा नहीं सकते। आप मुझे बताएँ, बाबा भीमराव अंबेडकर की मूर्ति तो हटा नहीं सकते थे। तो इन्होंने क्या करा? कहले मूर्ति तो हटा नहीं पाएँगे, क्यों ना संसद भवन ही दूसरा बना दें। तो उन्होंने वही किया। अब जब संसद भवन दूसरा बनाया, हज़ारों करोड़ रुपया लगा दिया उसमें भारत का, इनके बाप का पैसा था ये ये गरीब जनता का था, गरीब आवाम का था, इस देश के किसान, मजदूर, कौमों का था उनका, जो खेती करते हैं।
अच्छा, नया संसद भवन किसके नाम पर बनना चाहिए?
देखिए, मेरे बात सुन लीजिए, जब संसद भवन बना रहे हैं तो उसमें भी देखा आपने, अभी क्या हुआ था, जो विश्वगुरु था जिस वक्त, विश्वगुरु कब था भारत, कब कहा जाता था? सम्राट अशोक के अशोक के टाइम में। और सम्राट अशोक का जो चिन्ह था वो क्या था चिन्ह? अशोक स्तंभ। आप देखते हैं, अशोक स्तंभ को भी इन्होंने बदलने का काम किया। अभी उसका अनावरण किया था।
आपने विश्व गुरु की बात की, सुनिए सुनिए, आपने विश्व गुरु की बात की, विश्व का सबसे बड़ा नेता कौन है पता है आपको?
देखिए देखिए हाँ जी। हाँ बताइए ना आप कौन है?
नरेंद्र modi.
अरे यार, एक बात बताओ, ये पाखंडियों का नेता होगा, आज ही पैदा हुआ। 2014 के बाद तो यहाँ कुछ नहीं था, जंगल था। है?
प्रधानमंत्री के लिए अशोभनीय टिप्पणी करेंगे आप।
कौन सा प्रधानमंत्री? हमारा नौकर है, हमने उसे बनाया है। हम इस देश के मालिक हैं, इस देश की आवाम मालिक है। वो तो खुद कहता मैं चौकीदार हूँ, वो खुद कहता मैं तो सेवक हूँ। तो सेवक को और नौकर को मालिक जवाब नहीं पूछेंगे, वोट दिया तो जवाब नहीं पूछेंगे इसे, समझे नहीं?
बिना अठारह अठारह घंटे काम कर रहे हैं, बिना सवाल के ही जवाब दे रहे हैं, वो मन की बात भी करते हैं।
यार अठारह अठारह घंटे काम करके हालत है कि रुपए की स्थिति कहाँ हो गई, अब खान के रुपए की बराबर हो गई। ऐसा अठारह घंटे वाला, बाईस घंटे वाला नहीं चाहिए हमको।
समझे नहीं? जो आटा था जो चौदह रुपए किलो था सन चौदह वो दो हज़ार चौदह में चौदह रुपए किलो आटा था आज क्या चालीस रुपए किलो आटा? है?
अगर modi जी पीएम नहीं बनते, जानते आटा क्या होता?
हाँ कितना होता?
दो सौ रुपया किलो होता।
अरे सरकार मेरे ये तो ये तो ये तो किसानों को भाई साहब ये तो किस अरे देखिए किसानों को नमन करता हूं मैं जो किसानों ने किसान आंदोलन किया।
और सुनिए, पेट्रोल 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 पांच सौ रुपये लीटर होता और सिलेंडर तीन हजार रुपए में मिलता।
नहीं तो ये सच्चाई कह रहे हैं आप कि यही आटा दो सौ रुपये किलो मिल रहा होता यही सरसों का तेल हजार रुपए किलो मिल रहा होता अगर किसान आंदोलन ना होता। मैं भी किसान आंदोलन का एक डेढ़ साल हिस्सा रहा हूं गाजीपुर पर।
लेकिन भक्त खूब नाच रहे हैं, खूब खुश हैं। अब की बार फिर modi सरकार।
अरे उनके करने से कुछ भी सोच सकते हैं, स्वप्न लेने में क्या बुराई है। अब लोग जागरूक हो चुके हैं, ये पाखंडवाद की बीन नहीं बजेगी। और आप जैसे देख रहे हैं किस कैसे नारे लग रहे हैं, आपने उस बात को मेरी काट दिया अशोक स्तंभ वाली को। वो अशोक स्तंभ था, अशोक स्तंभ कौन सा था? महाराज अशोक वाला, शांति प्रिय है।
नहीं, इस पे बहुत बात हो गई कि वो क्रूर दिखता है, वो अलग तरीके से, उस पे बात हो गई।
देखिए देखिए हाँ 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 ठीक है ठीक है
लेकिन अभी सबसे बड़ा लेटेस्ट जो अभी न्यूज आ रही है, जो चर्चा हो रही है, यूपी में काबा।
जी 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 हाँ यूपी में काबा पे आ जाइए, क्योंकि जो नेहा सिंह राठौर है वो कहती है यूपी में काबा।
हाँ हाँ हाँ
भाई भोजपुरी में यूपी में काबा का मतलब आप भी जानते हो क्या कहते हैं कि यूपी में क्या क्या हो रहा है, क्या चल रहा है, यूपी में ये है, मगर वो कह रही है यूपी में काबा।
हम्म ठीक है, हाँ
तो इन्होंने जो है अपनी मानसिक स्थिति, पाखंडवादी मानसिक स्थिति से देखा कि अरे नेहा सिंह राठौर क्या बोल रही है, यूपी में काबा, यूपी में काबा। काबा का मतलब क्या है? जैसे आप जानते थे काशी काबा एक है, तो उन्होंने कहा ये तो काशी भी नहीं कह रही है, तो काबा काबा कह रही है।
ठीक है।
बाबा बाबा कहती तो भी समझ आता, ये तो काबा काबा स्थापित कर रही है, हम काबा से लड़ रहे हैं, हम जगह जगह मंदिर बना रहे हैं, और ये कह रही है यूपी में काबा, यूपी में काबा। इससे नाराज होके बाबा ने नोटिस भिजवा दिया।
तो ये नोटिस बाबा ने भिजवाया है।
समझे? ये यही मानसिकता है इनकी, यही सोच है, यही मानसिकता, यही सोच है इनकी कि इनको काबा जी जी जी
लेकिन ये जो आपने वर्दी पहनी है नंदा भाई, ये तो देश के खिलाफ है।
कौन से खिलाफ है जी?
आप देश के अंदर वर्दी कैसे पहन सकते हैं? आप जाइए, चीन से लड़िए, पाकिस्तान से लड़िए।
देश के अंदर क्यों नहीं? ठीक है, पहले संविधान का मुझे लगता है आपको भी अध्ययन करने की जरूरत है। ठीक है, पहले वर्दी को देखिए यहाँ पर तो मेरे बात सुन लीजिए।
नहीं, वर्दी आपने जो पहनी है, मतलब इसका क्या मतलब है, आप ये बताइए।
देखिए सुरक्षा के लिए बैठिए, इस देश का फौजी कोई भी हो सकता है, जरूर नहीं है कि तनख्वाह लेने वाला ही फौजी हो। मैं अपनी स्वेच्छा से भारत का देशभक्त क्रांतिकारी व्यक्ति हूँ, मुझे किसी से प्रमाण पत्र की आवश्यकता नहीं है। इस देश के लिए मुझे अपनी जान भी देनी पड़ेगी तो दूंगा, और किसी की जान लेनी पड़ेगी तो ले भी लूंगा।
आप हिंसा करेंगे, खून खराबा करेंगे।
हिंसा करूंगा क्यों नहीं करूंगा? क्यों? मेरे देश में कोई आतंकवाद फैलाएगा मैं छोड़ दूंगा? मेरे घर में आके कोई बम फोड़ेगा उसे छोड़ दूंगा मैं? मेरी घर में बहन बेटियों की इज्जत लूटेगा छोड़ दूंगा उसे मैं? तो ये भारत मेरा परिवार है, इस भारत में कोई आतंकवाद करेगा, देशद्रोह करेगा, बहन बेटियों के साथ अत्याचार करेगा तो हम आंदोलन करेंगे, लड़ेंगे।
2014 के बाद सब खत्म आतंकवाद, सब सुरक्षित हैं, मजबूत पीएम मिल चुका है अब।
कौन सा? अरे वो दिख रहा है आपको। अरे भाई आप पत्रकार हैं, आप देखिए ना, पूरे देश की बात कर रहे हैं, पहले उत्तर प्रदेश में ही आ जाइए, मनीषा वाल्मीकि को ले लीजिए। ये आतंकवाद नहीं तो क्या है? ये क्या है?
समझे कानून?
बाबा ने माफियाओं को मिट्टी में मिला दिया।
और देखिए कौन से माफिया कोई दुकानदारी है इनकी, अपने अपने इनके गैंग चल रहे हैं, ये आपसी गैंगों की लड़ाई है इनकी, अपनी दुकान चलाने की लड़ाई है। इनको मतलब नहीं है राष्ट्र से, राष्ट्र के लोगों से कोई मतलब नहीं है, महंगाई से कोई मतलब नहीं है, बेरोजगारी से कोई मतलब नहीं है, किसी कोई मतलब नहीं है।
आप कहते हैं राष्ट्र से मतलब नहीं है, ये पूरी सरकार राष्ट्रवाद की बुनियाद पर ही खड़ी है।
हाँ। देखिए
मीडिया भी राष्ट्रवादी है, नेते भी, नेता भी सारे राष्ट्रवादी हैं, सब जगह राष्ट्रवाद है।
राष्ट्रवादी, अरे भैया राष्ट्र राष्ट्रवादी नहीं नहीं कि ये पाखंडवादी हैं, ये पाखंडवादी हैं।
आप भी राष्ट्रवादी बन जाइए अब। हम्म
तो इसके लिए भी एक शेर बोल देता हूँ, रात इंदौरी का है, थोड़ा सा तोड़ के बोलूंगा पर बोलूंगा जरूर कि तूफानों से आंख मिलाओ, तूफानों से आंख मिलाओ, सैलाबों पर बार करो और पाखंडवाद का चक्कर छोड़ो, राष्ट्रवाद के साथ चलो।
हाँ बोलिए।
तो ये पाखंडवाद चल रहा है, इनका राष्ट्रवादी पाखंडवाद है।
चल तो रहे राष्ट्रवाद पे।
आप देख रहे हो चमत्कार हो रहे हैं, आप चमत्कार देख रहे हैं।
आपके हिसाब से, आपके हिसाब से बागेश्वर धाम के शास्त्री पाखंडवाद कर रहे हैं,
हम्म, तो पाखंडी तो है ही यार, आप नहीं देख रहे हो वो कौन थी सुहानी शाह, उसने सब बता दिया क्या है ये नौटंकी है।
लोग नहीं मान रहे ना, लोग जा रहे हैं वहां।
देख लीजिए आप, आप इसे सुरक्षा दे रही है सरकार, जो कुछ चमत्कार कर सकता है, जो मंत्र मार के लोगों को भस्म कर सकता है, उसको क्या सुरक्षा की जरूरत है? आप मुझे बताइए, उसको कोई धमकी देता है, उसको दूसरे की पर्ची निकालता है, पर जो धमकी देता है उसके नाम की पर्ची आज तक नहीं निकली उससे, है?
आपके नाम की पर्ची निकलेगी अब।
उसका बाप भी नहीं निकाल सकता पर्ची, समझे नहीं? या क्रांतिकारियों के आसपास आने में ना फूक के जल के खत भस्म हो जाएगा वो, समझे नहीं? क्रांतिकारियों के आसपास अच्छे अच्छे गले नहीं होते हैं।
अच्छा, हिंदू राष्ट्र को लेकर लोग बहुत उबाल मार रहे हैं।
देखिए हिंदू कहाँ है भारत में, आप मुझे बता दो हिंदू कहाँ है? आप हिंदू हैं क्या? आप हिंदू हैं नहीं है?
भारत में रहने वाला हर कोई हिंदू है, भागवत जी कहते हैं, भागवत जी कहते हैं।
अरे भाई आ, देखिए आप, मैं कह रहा हूँ भारत सरकार को आरटीआई डाल के पूछ लीजिए कि भारत में हिंदू कौन है, हिंदू की परिभाषा दें, आरटीआई जवाब दे दीजिए, आपको पता चल जाएगा भारत में हिंदू नहीं है। पिचासी परसेंट तो दलित और पिछड़े हैं, मुस्लिम है, बौद्धिस्ट हैं।
तो दलित पिछड़े S C S T OBC जो है वो हिंदू नहीं है।
आ, कौन नहीं हिंदू नहीं है? तो भारतीय संविधान के अनुकूल हिंदू ही नहीं है वो कहीं।
अरे एक बात बताइए, आपका नाम अगर नरेंद्र भाई नंदा है, राजपूत भी लगा है, तो क्या मैं आपको नहीं कहूंगा कि आप हिंदू हैं?
हाँ हाँ हाँ, ये आपकी मानसिकता है अंधभक्ति की।
हाँ।
राष्ट्रवाद आप समझते ही नहीं, देशभक्त समझते ही नहीं है, भारतीयता समझते नहीं है।
modi जी ने मीडिया को कम से कम एक चीज दे दी है, राष्ट्रवाद का हथियार।
हैं? क्या दे दिया? हाँ तो आप क्या समझते हो? राष्ट्रवाद नहीं है, उनका राष्ट्र बर्बाद करने का हथियार है। राष्ट्रवाद नहीं है, यह अमृतकाल नहीं है, इनका मृतकाल चल रहा है, लोगों को मारने का काल चल रहा है, चाहे कोरोना के माध्यम से, नोटबंदी के माध्यम से लोगों को मारा है इन्होंने।
सबके लिए modi जी जिम्मेदार।
और कौन नहीं है जिम्मेदार? हजारों लाखों करोड़ रुपए, समझे, अपने कारपोरेट जगत के भाई बाप को दे रखा है। अभी क्या हुआ देखा नहीं Adani को? ये हिंदू राष्ट्र काय को चलवा रखा है, ताकि Adani के बारे में जो घपला और घोटाला कर रखा कोई पूछने की हिम्मत ना करे, उसको छुपाने के लिए। हिंदू राष्ट्रवाद, ये हिंदू क्या है? हिंदू है ही नहीं कोई इस देश में, इसमें देश में कोई हिंदू नहीं है।
जो मंदिर जा रहा है वही तो हिंदू है ना।
अरे नहीं भाई, हिंदू कहाँ है? कितने वैदिक अलग हो गया, सनातन अलग हो गया, आर्य व्रत हो गया, अब हिंदू हो गया। अरे क्या है पाखंडी?
नहीं, राम मंदिर किसके लिए बन रहा फिर?
किसके लिए राम मंदिर बन रहा होगा? पाखंडियों के लिए। आपको रोजगार मिलेगा क्या वहां?
पाखंडियों के लिए बन रहा है। क्या अधिकार मिलेंगे हिंदू राष्ट्र में?
हम्म।
कोई महिला पुजारी बना देंगे क्या वहां? उमा भारती को पुजारी बना देंगे, बहुत राम मंदिर के लिए लड़ी, उनको बना दो पुजारी। महिलाओं का सम्मान देंगे हिंदू राष्ट्र में?
आपके हिसाब से पुजारी कौन होना कौन होना चाहिए पुजारी?
क्या महिलाओं को महिलाओं को जलाया जाएगा? सती प्रथा चलाई जाएगी फिर से? फिर से राम के राम को डर के मारे और कोई सीता जाके उसमें जमीन में घुसेगी जाके?
ये देश संविधान से चल रहा है।
क्या देखिए, तो संविधान से चलेगा तो पाखंडवाद की बात तो आप आप तूल दे रहे हैं। आप भी जानते हैं कि भारत के अंदर हिंदू कोई है ही नहीं।
देखिए, मीडिया क्या करता है, जिसकी चर्चा होती है उसकी बात तो करनी पड़ती है।
देखिए, हिंदू का मतलब क्या है? हिंदू किसने शब्द दिया? अरबी मुगलों ने जो हिंदू शब्द दिया, सिंधु से हिंदू मिला, ये अरबी मुगलों ने दिया और ये उसे धर्म बनाए फिर रहे। जो मुसलमानों का ही दिया हुआ शब्द है उसको सर पर टोकरा उठा के ये धर्म बनाए घूम रहे हैं, तो इससे बड़ा मूर्ख कौन होगा? समझे नहीं? आप देखिए, देश में कुछ नहीं है, हिंदू कहीं नहीं है। हिंदू तो एक पाखंड है। हिंदू का मतलब है हिंदू एक गाली है। अगर कोई हिंदू अपने आप को कहता है इसको कर लेगा, हाँ जी
तो एक बात बताइए, मीडिया में हर जगह हिंदू मुसलमान हिंदू मुसलमान क्यों हो रहा है?
भाई, इसमें कुछ गिने चुने लोग हैं, वो नौटंकी है भाई। मैं मैन मिस्ट्री मीडिया दिखा रही है, नीचे जुड़े हुए मुद्दे नहीं दिखा रही। नीचे ये तो अच्छा है कि सोशल मीडिया में आप लोग जैसे बैठे हो, जो जमीनी चीज़ों को उठा के लोगों की बातें पहुंचा रहे हो, आप बताते हो कहाँ बलात्कार हुआ, कहाँ क्या हुआ। कभी देखा है इन चैनलों पे, मैन मिस्ट्री मीडिया पे? इसमें तो चमत्कार दिखाते हैं, फलाना मंदिर, फलाना ये दिखाना ये। शाम को सात बजे के बाद देख लीजिए। मेरे घर में एक मैंने पिल्ला पाल रखा है, तो ये शाम को सात बजे मैंने चैनल खोला मैन मिस्ट्री मीडिया, वहाँ चालू है। मेरी समझ, मैंने पिल्ला पाल रखा है, डॉगी है, डॉगी है उसका, उसका नाम है बिट्टू।
पिल्ला पिल्ला पा, पिल्ला कौन? क्या नाम है? अच्छा,
वो जब मैंने उसका बिट्टू को मैंने देख, वो चैनल देख रहा, मुझे समझ नहीं आ रही क्या क्या बोल रहे हैं। कोई कोई तिलक लगा के बैठा, कोई टोपी लगा के बैठा है, कोई बाल बिखेर के बैठा है। मेरा कुत्ता डर गया। अब वो बोल रहे हैं भौं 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 कर रहे, मेरा कुत्ता ही भौं भौं कर रहा। मैंने कहा भाई मेरी समझ नहीं आ रहा, तेरी समझ में आ रहा है, यानी तेरी ये कौम के हैं। तो शाम को देखो सात बजे के बाद वो भौं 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 करते हैं, ये स्थिति है। वो भी मैंने कहा भैया बिट्टू को किसी और को दिया, मित्र को, मैं इसको ले जा, भाई तू ज़्यादा देखता है मैन मिस्ट्री मीडिया, तू अंधभक्त है, शायद वहाँ ये बातचीत करता रहेगा, मैं नहीं कर पाएगा, मैं क्रांतिकारी व्यक्ति हूँ।
नरेंद्र भाई आप कुछ भी कहिए, लेकिन आ, modi के टक्कर का कोई नेता अभी दूर दूर तक दिख रहा नहीं है।
हाँ, किसका?
मजबूरी या कहिए या क्या कहिए, modi जी अभी बहुत सालों तक राज करेंगे, BJP राज करेगी।
देखो आप नेता ना कहिए, ये देश में एक ही, हाँ ये देश में एक ही, अरे ये देश में एक ही नेता थे, नेताजी सुभाष चंद्र बोस।
हाँ, नेता ना कहूं, तपस्या किया उन्होंने,
के बाद नेता नहीं है तो लेता है, ये ले रहे हैं, लूट रहे हैं, ये लेता है, नेता नहीं है।
देश के लिए खपा दिया जीवन।
लेने का कौन? अरे कुछ ने खपा दिया भाई, नौटंकी है हर जगह, ब्रांड है। पांच पांच टाइम तो ऐसे करता, पांच पांच टाइम कपड़े बदलते हैं, पांच टाइम की नमाज पढ़ता हूँ नरेंद्र modi, पांच वक्त के कपड़े है पढ़ता हो।
तो नमाज पढ़ने में क्या दिक्कत है?
समझे नहीं? पढ़े हमें क्या है, मगर इस तरीके से ये नवाजी हो और उन्हीं के खिलाफ भड़काता है। ये राष्ट्रवाद है इनका।
मेरा कहने का मतलब ये है सीधा सीधा कि आप कुछ भी करिए, जब कोई नेता नहीं है, आप कहते हैं हिंदू ही नहीं कोई है, और भर भर के हिंदू मुसलमान हो रहा है, ध्रुवीकरण हो रहा है वोटों का, इधर हिंदू इधर मुसलमान, और जिसका नाम जो है, किसी का नाम राम है तो हिंदू है, किसी का नाम अब्दुल है तो मुस्लिम है।
हम्म। देखिए, कोई हिंदू मुसलमान नहीं है। देखिए, ऐसा कुछ नहीं, आपके नाम से कुछ नहीं है। आप राष्ट्रवाद देशभक्ति देखिए, नाम से कुछ नहीं रखा। नाम में क्या रखा है? दुनिया भर के नाम बदल रहे हो आप, नाम के चक्कर में लोगों को मूर्ख बना रहे हो।
सियासत में नाम का मतलब बहुत होता है।
देखिए, सियासत में कुछ नहीं, नाम बदलने से क्या लोगों की रोजी रोटी मिल जाएगी, रोजगार मिल जाएगा? आप किसी शहर का नाम बदलो, रोजगार मिल जाएगा, रोटी मिल जाएगी।
modi का विकल्प बताइए, modi का विकल्प बताइए।
भी इसका विकल्प आप और हम है, ये देश की आवाम है, जनता है, है?
ये तो कहने की बातें हो गई।
अरे हम बता रहे हैं ना, उसी में से निकल के आएगा।
कब आएगा?
जहाँ भी निकल के आएगा, आप चाहोगे तो आप भी तो कोशिश कर रहे हो, हम भी कोशिश कर रहे हैं, निकल के कैसे नहीं आएगा?
इतना आसान है।
अरे आसान है भाई, आसान है। क्या modi जी के बारे में कभी सोचा था आपने कि ये आएगा आदमी?
तपस्या किया उन्होंने हिमालय पर जाकर।
है कौन सी तपस्या की? अरे भाई तपस्या किया, लोग तो उसकी राम से तुलना कर देते हैं। और कोई भी काम देश हित में, अरे भाई देश हित में कोई नहीं है।
जो भी कर रहे हैं देश, सुनिए, जो भी कर रहे हैं वो देश के लिए कर रहे हैं। आप लोगों को तकलीफ क्या है modi जी से, मैं समझ नहीं पा रहा हूं।
दलित
modi जी से आप लोगों को तकलीफ क्या है?
भाई साहब, दलित पिछड़ा विरोधी, मुस्लिम विरोधी सरकार है ये, समझे, पाखंडवाद के लिए घूम रही है, समझे।
क्यों आपके पेट में दर्द हो रहा है?
घंटा बजाने से देश नहीं चलता, देश रोजी रोटी चलता है, रोजगार से चलता है। सारे लघु कुटीर उद्योग सब बंद कर दिए। चाइना का विरोध करते थे, जिन चीजों का विरोध करते थे उन्हीं को सर में लाके खड़ा कर दिया इन्होंने। चाइना का हर एक प्रोडक्ट यहाँ आ रहा है भारत के अंदर। आप मुझे बताइए,
कहा जाता है हिंदू खतरे में है।
क्या हिंदू है ही नहीं? हिंदू है ही नहीं। हिंदू है कहाँ? हिंदू खतरे में क्या है? हिंदू है कौन? मुझे बताए ना, मसौदा बताए, क्या परिभाषित करे हिंदू राष्ट्र की बात करने वाले।
मैंने कहा ना, नाम से ही पता चलता है हिंदू कौन है।
आज जो देखिए, जो है हिंदू राष्ट्र की जो बात करता है, उससे मसौदा पूछो, संविधान पूछो, कुछ तो बताए कि क्या है हिंदू राष्ट्र और कौन है हिंदू।
सिद्धांत छोड़िए, व्यवहार की बात करिए। आम लोगों को जाके देखिए, गली में निकलेंगे आपको हिंदू मुसलमान पता चल जाएगा।
व्यवहार है यार, मेरे बात सुन लीजिए, अभी मेरे हाथ में सरकार हो और मैं एक फॉर्म भरने को कहूँ, आप मेरे पास आए कि भैया मुझे रोजगार के लिए मुझे फॉर्म भरना है, अब मैं फॉर्म भर दूँ, कॉलम बना दूँ और कॉलम में उसमें खाली ना रख के उसमें लिख ही दूँ कि ये हिंदू मुसलमान सिख ईसाई, आप बताइए आपके धर्म के, आपको टिक मारना पड़ेगा मजबूरी में, क्योंकि आपको नौकरी लेनी है। नहीं सामने जो बैठा है नौकरी है, जो फॉर्म लेगा कि यार इस पे मार दे, अब क्या है, नौकरी तो चाहिए ना, तो रिक्त स्थान भी तो उसमें खाली रखे ना, मैं जिसमें ये लिखे कि मैं भारतीय हूँ, है ना, मैं हिंदू हूँ ना मुसलमान हूँ, इस देश में इंसान हूँ, कोई इंसान बन के है?
हाँ तो नहीं तो आप क्या भरना चाहते हैं? आप क्या भरना चाहते हैं? जाति भी तो है ना, जाति धर्म तो है ना देश की सच्चाई।
बिना जाति धर्म का है है? बिना जाति धर्म के बगैर क्या हमारा संविधान जीने का अधिकार नहीं देता? मैं मैं जो हूँ भगत सिंह का अनुयायी हूँ, भगत सिंह को मानता हूँ। और भगत सिंह को भी इन्होंने कह दिया था कि ये नास्तिक है, ये पाखंडी लोग, ये बताएंगे नास्तिक और आस्तिक।
उन्होंने खुद कहा था मैं नास्तिक हूं, बुक लिखी है।
अरे भाई हम, उन्होंने कहा था मैं वास्तविक हूँ, मेरे में आस्था है। मैंने उन्होंने कहा न, मैं, नहीं, उन्हें मैं भी पढ़ा है, मैं भी जानता हूँ, मेरे अंदर बसते हैं, समझे, मेरे अंदर बसते हैं।
नहीं, उन्होंने कहा था मैं नास्तिक क्यों हूं, एक बुक है उनकी। ठीक,
भगत सिंह, भगत सिंह जिंदाबाद थे, जिंदाबाद और जिंदाबाद रहेंगे जब तक उनकी विचारधारा हम जैसे क्रांतिकारियों के अंदर जिंदा है, वो हमेशा जिंदाबाद रहेंगे, समझे नहीं? वो नास्तिक नहीं थे, वो नास्तिक नहीं थे, आस्तिक थे।
क्या किया आपने?
उनकी आस्था देशवासियों में थी, देश की आजादी में थी।
नहीं, मैं ईश्वर के संदर्भ में बात कर रहा हूं कि वो ईश्वर को नहीं मानते थे।
देखिए तो ईश्वर को तो मैं भी नहीं मानता ना, मैं नहीं मानता ना, किसी को नहीं मानता मैं, मैंने किसी को नहीं मानता।
हम्म, आप भी नहीं मानते हैं, राम को भी नहीं मानते, राम को आप नहीं मानते, राम के देश में रह के राम को नहीं मानेंगे।
राम फाम राम क्या कौन राम का देश है भाई?
हाँ,
राम का देश क्या है? सत्यापित करें, राम का देश है। जबरदस्ती डरा डरा के जय श्री राम बुलवाएंगे किसी को, जबरदस्ती बताएंगे खाना है, ये पहनना है, ये ओढ़ना है, ये मेरी आजादी है, मैं क्या खाऊंगा, क्या पहनूंगा, क्या ओढ़ूंगा, किसको मानूंगा, किसको नहीं मानूंगा, ये मेरी अपनी स्वेच्छा है, मेरा अधिकार है। ये कौन होते हैं?
देखिए, आपने कहा कि नरेंद्र modi का विकल्प मैं हो सकता हूं, आप हो सकते हैं, वो भी हो सकते हैं, वो भी हो सकते हैं, लेकिन ये बातें कहने के लिए हैं।
ये देखिए,
आपको मुझे दो तीन नाम अभी देना पड़ेगा जो सक्रिय हैं राज-, राजनीति में।
देखिए इस विकल्प में, इस विकल्प के लिए भी हमें कौन चुनता है?
हम्म,
ये चुनने की आज़ादी कौन देता है? हमारे देश का संविधान, समझे नहीं? तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि आप भी हैं, मैं भी हूं, क्यों नहीं जीतेगा?
चुन लेंगे लेकिन जीतेगा ही नहीं ना। कैसे जीतेगा?
अरे भाई जीतेगा। पहले पहले नंबर जो अगर ईमानदार लोग हैं, जो विपक्ष के भी लोग बैठे हैं, आप देख रहे हो यात्राएं, देखिए जो विपक्ष के लोग हैं, देख यार विपक्ष कितना बड़ा है, दिख नहीं रहा आपको।
दो सौ बहत्तर कैसे लाएगा? हाँ, कौन है ईमानदार? कौन कौन?
मैं, मैं सबके नाम गिनाऊंगा।
सारे विपक्षी, मतलब सारे विपक्ष के लोग एकदम ईमानदार हैं,
नहीं यार मैं कह रहा हूं जो विपक्ष है, मैं ईमानदार नहीं कह रहा, मैं कह रहा हूं जैसे आंदोलन कर रहे हैं, कोई भारत जोड़ रहा है, तो भारत जोड़ने की क्या जरूरत थी?
सब ईमानदार हैं। ठीक,
भारत जोड़ने की क्या जरूरत थी? साठ साल से भारत टूट जोड़ रहा नहीं था क्या, जो टूट गया? इस टाइम
नहीं, उन्होंने कहा था कि नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान लगा रहा हूं।
मोहब्बत की, प्यार की, प्यार की दुकान, तो वहां कौन सी प्यार की दुकान दिखाई दी? बहन भाई का प्यार देखा ना लोगों ने, राष्ट्रवाद का प्यार तो देखा नहीं, देशभक्ति का। उन्हें यात्रा निकालनी थी रोजगार की, उन्हें यात्रा निकालनी थी बेरोजगारी के खिलाफ, उन्हें यात्रा निकालनी थी बहन बेटियों के जो बलात्कार हो रहे हैं उसके खिलाफ, और यात्रा निकालनी थी जो मॉब लिंचिंग हो रही है, रोज मार दिया जा रहा है, काट दिया जा रहा है, उसके खिलाफ यात्रा निकालनी थी। ये नहीं कि मोहब्बत प्यार बांट रहे हैं, प्यार बहन भाई का प्यार दिखा रहे हो, मगर वो जिनकी जिनकी जिन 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 गरीबों की बहन बेटियों के हैं, हम तो लड़ रहे हैं, लड़ रहे हैं और कैसे लड़े बताओ?
नासिर, नासिर जुनैद को अभी इंसाफ नहीं मिला। आप लोग यहां बैठ के क्या कर रहे हैं? क्या लड़ाई लड़ी आपने? हम्म,
पूरी आवाज उठा रहे हैं, हम कह रहे हैं कौन आरोपी?
कौन है उसका आरोपी?
आप नहीं जानते आरोपी कौन है? वहां की सरकार।
कोई गिरफ्तारी नहीं हुई है।
अरे कोई नहीं गिरफ्तार, मेरे हाथ में, मेरे हाथ में, मैं न्याय दिलाऊंगा। मैं प्रधानमंत्री होता तो मैं बताता कौन सा राष्ट्र बनेगा, मैं प्रधानमंत्री होता तो मैं बताता कि कैसे न्याय मिलता है। अरे जब सरकार ही द्रोही हो रही है, तो न्याय किसको मिलेगा? आप मुझे बताओ ना।
सरकार देशद्रोही कैसे है?
ये देशद्रोही तो है, जब देश के लोगों को मारवा रही है, मॉब लिंचिंग करा रही है।
आप ये कह रहे हैं नासिर जुनैद की जो हत्या हुई है उसमें सरकार का हाथ है।
बिल्कुल हाथ है भाई, ये हिंदू, ये गौरक्षा, भाई गौरक्षा क्या है ये? है? एक तरफ़ इसका क्या करते हैं, दूसरा जो प्रदेश अध्यक्ष है मेघालय का क्या कहता है? अपने आप कहता है, वो खुद कहता है कि वो स्वयं गौमांस खाता है वो। दूसरे नंबर आप गोवा में देखिए, वहाँ गौ कसी हो रही, कटी हो रही है, है? और गौ जो कटी हो रही है उसके उपकरण, जो काटने वाले उपकरण है, जो मशीन है, उस पर ये सरकार जो है सब्सिडी देती है। अभी का कुछ दिन पहले का बयान है AMMITSHAH का कि हम नंबर वन बीफ एक्सपोर्ट बना देंगे भारत को, नंबर वन कर देंगे।
कब बोला कब बोला कब बोला?
अभी बोला, अभी मैं मोबाइल निकालूँगा, खोलकर समय लगेगा उसमें, मैं आपको फ़ोटो समेत दिखा दूँगा, उसका अखबार की कटिंग दिखा दूँगा, बिल्कुल दिखा दूँगा, अरे बिल्कुल दिखाऊँगा, मैं आपको दे दूँगा अभी जाते हुए भी, समझे नहीं?
दिखाइएगा, लगाएँगे हम।
तो ये
लेकिन जीतेंगे कैसे modi जी से ये बताइए।
देखिए, सबसे पहले जो मैंने कहा, अगर विपक्ष ईमानदार है तो सबसे पहले ईवीएम के खिलाफ आवाज़ उठानी चाहिए।
प्लान फेल हो जाएगा सारा। ईवीएम मतलब आपको ईवीएम पे भरोसा नहीं है?
ईवीएम, ईवीएम नहीं है बिल्कुल, ये सब एक है।
नहीं तो ईवीएम क्या modi जी लाए थे?
अरे भाई एक है, एक बात बताओ इससे बड़ी कौन?
कौन लाया था ईवीएम? CONGRESS लेकर आई थी।
भाई सब एक है, CONGRESS BJP एक है, CONGRESS BJP एक है।
CONGRESS भी फड़फड़ा रही है आने के लिए,
हाँ? अरे भाई CONGRESS BJP एक है, ये लोग बिल्कुल एक है, देख लेना।
दोनों एक हैं।
अब ये महँगाई हुई, इसके खिलाफ क्यों नहीं सड़कों पे आई CONGRESS? नोटबंदी में देखिए,
तो क्या लगता है राहुल गांधी सोनिया गांधी पर बहुत ज्यादा दबाव है ईडी सीबीआई का?
नहीं दबाव, दबाव किसी के नहीं है, सब एक हैं। जब चुनाव आता है तो कहते हैं रॉबर्ट वड्रा ने वहां कब्जा कर लिया, यहाँ कब्जा कर लिया, जेल में जाएगा, है जीजा जी ने ये कर दिया, जीजा जी ने वो कर दिया। चुनाव जाते ही अब ये इनका भी जीजा बन जाता है रॉबर्ट वड्रा, तब एक भी खबर नहीं छपती है। तो ये सब मिले हुए हैं, कुछ नहीं है। दुनिया के आगे नोटक नोटंकी कर रहे हैं और कुछ नहीं है, ये एक ही है। अब ये देखिए केजरीवाल, आप मुझे बताइए, कहता था संविधान पढ़ाऊंगा, संविधान पढ़ाऊंगा, आपने देखा दिल्ली में कैसे दंगे करवाए हैं?
केजरीवाल ने दंगे कराए,
बिल्कुल दंगे कराए। और उसके बाद क्या कहने लगा, जय हनुमान पढ़ाऊंगा, जय हनुमान पढ़ाऊंगा। फिर कहना नोट पे लक्ष्मी गणेश छाप दो, है नोट पे लक्ष्मी गणेश, केजरीवाल की बात कर रहा हूं, नोट पे लक्ष्मी, तो किस मानसिकता के लोग हैं, हैं?
ये तो BJP पर आरोप लगा रहे हैं। आप सबकी आलोचना कर रहे हैं तो आपका नेता है कौन?
बेटा हमारा नेता भाई हमारे देश की आवाम है, किसान है, मजदूर है, माता है, बहनें हैं, जो संघर्ष कर रही हैं, लड़ रही हैं अपने अधिकारों के लिए, जो आपके लिए लड़ रहा है, आपके अधिकारों को जानता है, जो मूल भारतीय है यहाँ का।
हाँ। भाषण नहीं चलेगा, आपको वास्तविकता में बतानी बतानी पड़ेगी ये बात कि आपका नेता कौन है, अभी कौन दिख रहा है देश में?
हाँ भाई आप हैं, ये देखिए, आप कंपैरिजन modi के सामने इसको उसको क्यों बुलवा रहे हो?
modi के सामने कोई खड़ा है कि नहीं?
देश का हर युवा नेता है, बाहर निकल के आएगा जिस दिन सच्चाई ईमानदारी से आवाज उठा के बाहर खड़ा होगा, है कोई भी हो, कन्हैया कुमार क्यों, कोई भी हो, आप किसको कह रहे हो कन्हैया कुमार कहाँ है?
कन्हैया कुमार।
उसको तो यात्रा से बाहर निकाल देते हैं, प्यार वाली से भी। तो उसकी स्थिति क्या है देख रहे हो आप? तो ये लोग नहीं है, ये तो अवसरवादी लोग हैं। क्रांतिकारी लोगों का आना चाहिए, भ्रांतिकारियों का सफाया क्रांतिकारी कर सकते हैं और कोई नहीं कर सकता।
छप्पन इंच वाला पीएम बना है, पाकिस्तान चीन कांप रहा है, देश की सीमा सुरक्षित हाथों में आ गई है, तब भी आप लोग पता नहीं क्या क्या बातें बनाते रहते हैं।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। भाई ये छप्पन इंच का जो है ना, ये छप्पन इंच का जो जब Adani की बंदरगाह पे जब नशे के तीन हजार किलो जब निकलती है हीरोइन, उसके खिलाफ कोई मुकदमा दर्ज नहीं होता, समझे नहीं? जब पुलवामा में हमला होता है, साढ़े तीन सौ किलो आरडीएक्स जो पकड़ी जाती है, उसके खिलाफ आज तक ये ढूंढ के नहीं बता पाए। छप्पन इंच वाले, इनको बताना पड़ेगा अपना।
छप्पन इंच का मतलब है कि बहुत मजबूत पीएम मिला है, बहुमत वाला पीएम है।
अरे नहीं यार, पहले ये कार्टून पीएम लगता है, नौटंकी बाज लगता है, टाइम हर जगह कैमरा, पता नहीं कहाँ कहाँ, पता नहीं टॉयलेट में भी तो लगा के जाता, वो भी आएगा कभी समय। कहाँ कहाँ कैमरा लगा के घूमता है यार, कहीं तपस्या करने बैठ जाएगा, कहीं कुछ, क्या मजाक लगता है, मजाक लगता है, हंसी आती है ऐसे प्रधानमंत्री कहने पे भी।
तो आपको पीएम पीएम को देखना पसंद नहीं है।
पायदान मंत्री है ये, ये प्रधान भाई प्रधानमंत्री नहीं है, पायदान मंत्री है कारपोरेट जगत का, आरएसएस का।
लोग पागल हैं उनके पीछे, दीवाने हैं।
ये पैर से पैदा हिंदू है, ये भाई पैर से पैदा हिंदू है, कहता ना मैं,
परिवार छोड़ दिया उन्होंने, देश के प्यार में परिवार छोड़ दिया।
कहीं नहीं प्यार प्यार, परिवार छोड़ दिया। परिवार छोड़ना ऐसा होता है क्या? परिवार छोड़ दिया, ये नौटंकी है, कहीं ना प्यार इसके मस्की नहीं है कहीं भी। वैसे पूरे देश में बचाएंगे, हिंदू हो तो दस बच्चे पैदा करो, हिंदू हो दस दस बच्चे पैदा करो, खतरा है खतरा है, हिंदू लगे रहे रात दिन दस दस बच्चे पैदा करें, समझे? और जब सरकार बने तो ये नपुंसक बैठे जिनकी एक औलाद नहीं बे औलाद है, और मरवा दें किसी के नौनिहालों को, बच्चों को, जवान बच्चों को, समझे नहीं? हरियाणा में मार दिया उसको, जुनैद को, नासिर को। खट्टर की एक औलाद होती तो पता चलता उसको कि औलाद का दर्द क्या होता है। उसकी माँ से पूछना, उसके बच्चों से पूछना, उसकी बेटी से पूछना जिसका बाप मरा है। आप ये बताते हैं कोई गलत काम कर रहा है उसके लिए कानून बना है, एफ आई आर दर्ज करते गलत काम कर रहा है उसको बंद कीजिए, है आपको कोर्ट न्याय देगा। किन्होंने गुंडे छोड़ दिए ये, ये दलों के नाम पर। और जो दल है, जो बजरंग दल है, जिसके ये गुंडे जो घूम रहे हैं, उस बजरंग दल का जो मुख्य जो मुखिया है उसके खिलाफ भी मुकदमा बनता है कि किन्होंने ये आजादी दे रखी है।
दिन रात सब गोरक्षा कर रहे हैं।
अरे गोरक्षा कहीं नहीं है यार, एक बात बताओ, काहे की गोरक्षा है? गोरक्षा देखनी है गांव में, खेत खलिहान में देखो, हर कौम के आदमी गोरक्षा करते हैं, हर एक घर में बंधी है, समझे नहीं? गाय माता गाय माता नौटंकी बना दी है माता माता कह के, है नहीं गाय काय की माता है?
तो क्या माता नहीं है? हिंदुओं की भावनाओं को आहत कर रहे हैं आप।
अरे कौन हिंदू है देश में? कोई नहीं हिंदू है। गाय माता गाय माता करते हैं, अगर इसको माता कहेंगे तो सांड को क्या बाप कहेंगे?
गाय माता गाय माता माता हमारी कौन है? जिसके गर्भ से हम पैदा हुए हैं, वो है माता हमारी, वो भारत माता है। और जो व्यक्ति अपनी माँ के गर्भ से पैदा हुआ है, उसकी वही भारत माता है।
सब अपनी माँ के गर्भ से पैदा हुए हैं, सब पैदा हुए हैं।
हैं? एक बात तो वो भारत माता, ये भारत माता है, गाय माता कहाँ से हो गई? है? कल मैं बकरी को पाल लूँगा तो बकरी मेरी वो हो जाएगी, बुआ। मैं भैंस को पाल लूँगा, मौसी हो जाएगी। ये तो यही रिश्ते बनाता रहूँगा फालतू के। अरे इंसानों के, भाई एक बात आओ, देख, अरे एक बात, जानवरों के चक्कर में इंसानों का कत्ल करोगे क्या?
नहीं, गाय का ज़िक्र वेदों में है, ऋग्वेद में भी इसका ज़िक्र है।
मूर्खता नहीं है क्या? जानवरों के नाम पर फिर किसने ठेकेदार दी तुम, तुम्हें दिया? किसने ठेका दिया कि तुम किसी को मार दोगे?
तो गायें काटी जाएँगी तो आपको दुख नहीं होता है।
काय के लिए काटी जाए सरकार का मुँह दर्शक है क्या? सबसे बड़ी हिंदुओं की ठेकेदार बन रही है तो सरकार कहाँ है? ये तो सरकार की नपुंसकता को दिखाती है कि भाई गाय सुरक्षित नहीं है इनके शासन में और गाय की ढपली बजाते हैं, समझे नहीं? तो ये असुर सरकार किसमें?
सबसे बड़ा मुद्दा क्या होगा 2024 में?
सबसे बड़ा सबसे बड़ा मुद्दा
24 का सबसे बड़ा मुद्दा गाय, हिंदू मुसलमान,
महँगाई, बेरोजगारी, समझे नहीं? शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार, ये मुद्दे होने चाहिए।
ये तो आपके लिए है।
भाई ये पाखंडी कुछ भी करे, मैन मिस्ट्री कुछ भी चलाए, बस सबसे पहले ईवीएम हटनी चाहिए।
मेन स्ट्रीम मीडियम जो चलेगा वो माना जाएगा।
ईवीएम का ईवीएम का विरोध कर रहे ना जितने जितने जो कहते हैं हम विपक्ष हैं, इससे बढ़िया तो देखिए भाई, पहले जो सरकार थी CONGRESS की, सत्ता में थी, तो उससे बढ़िया विपक्ष तो बीजेपी बीजेपी काम करती थी विपक्ष का, कम से कम पेट्रोल डीजल के दाम तो नहीं बढ़ने देती थी।
हटाएगा कौन? विपक्ष कहां बचा अब?
मगर अब ये निरंतर पे रुपया बढ़ता जा रहा है, पेट्रोल पे, डीजल पे, दूध पे, तेल पे, सब चीज़ पे। तो इसका मतलब कहीं ना कहीं विपक्ष की भागीदारी है। आज तक विरोध करा क्या इसने? कभी नहीं विरोध करता। प्यार मोहब्बत बांटने चले, नौटंकी किसको दिखा रहे हैं?
तो जनता क्या इतनी मूर्ख है जो 14 में चुना, 19 में चुना, 24 में भी चुनने जा रही है?
सबने सीख लिया। अरे सबने किसको चुनने जा रही है?
रोक पाएँगे आप?
हम रोकेंगे, रोकेंगे ईवीएम।
कैसे रोकेंगे?
पहले नंबर पूरे देशभक्त जितने भी हैं, जो इस देश के बेटे हैं, इस भारत माता के बेटे हैं, जो भारतीय लोग हैं, उन्हें खुलकर सामने आना पड़ेगा और विरोध करना पड़ेगा इन पाखंडियों का। और ईवीएम का विरोध करें। मेरी पार्टी है जिंदाबाद क्रांति पार्टी। मैं भारत निर्वाचन आयोग से मांग करता हूं कि ईवीएम मशीन पे पोलिंग नहीं होनी चाहिए, बैलेट पेपर होनी चाहिए। चाहे तो जो भारत निर्वाचन आयोग है, अगर उसे कोई दिक्कत है, मेरी पार्टी को रद्द कर सकती है, मैंने मेरी विचारधारा को रद्द नहीं कर पाएगी। मैं आंदोलन करूंगा।
नंदा भाई, आपने निर्वाचन आयोग के दफ्तर में जाके हंगामा किया, बम से उड़ाने की धमकी दी थी आपने,
जी क्या हो गया फिर?
तो बम से उड़ाएँगे आप?
क्यों मेरी विचारधारा कत्ल?
संस्थाओं को ऐसे उड़ा देंगे, हिंसा फैलाएँगे।
आप आप मेरे पार्टी का नाम, आप मेरी पार्टी का नाम किसी और को दे दोगे? मेरी पार्टी का नाम आजाद क्रांति पार्टी में रजिस्ट्रेशन के लिए दिया था।
आप कानून का सहारा लीजिए, बम से उड़ा देंगे आप।
हाँ तो मैं चिल्लाया था, मेरी सुनी नहीं।
हाँ,
आप मेरे को लेटर भेज देते कि आपकी पार्टी रजिस्टर हो रही है, मेरे को लेटर दे देते हैं, मेरे से पब्लिकेशन करा देते हैं अखबारों में, और करवाने के बाद फिर कहते हो हमने दे दिया किसी दुबे जी को, आरएसएस के दुबे जी को, मेरा नाम ब्लॉक कर दिया मेरी पार्टी का, जिससे मैं आंदोलन चलाता था।
तो मैं क्या करता? आप मेरी विचारधारा का बलात्कार कर रहे हो, मेरे विचारों का बलात्कार कर रहे हो, मेरे लोगों का भी बलात्कार कर रहे हो, मेरी मानवता का बलात्कार कर रहे हो, मेरे भारत के राष्ट्र के संविधान का बलात्कार कर रहे हो, तो मैं क्या करूंगा? फिर चाहे मुझे नक्सली कहे, आतंकवादी कहें, देशद्रोही कहें, ऐसे पाखंडी मुझे देशद्रोही कहेंगे। ये हमें राष्ट्रवाद के तमके देंगे, जिन्होंने कभी देश की आजादी के लिए उंगली तक नहीं कटाई, जो भारत के झंडे जलाते रहे उनको दोगे भारत रत्न दे रहे हो, हैं?
किसको बोल रहे हैं
इस सरकार को बोल रहा हूं, नानाजी देशमुख आरएसएस का प्रमुख रहा था पहले, उनने भारत का तिरंगा झंडा जलाया था, उसको भारत रत्न, और कोई भारत रत्न नहीं दिखाई देता इन्हें, हैं? आप देखो ना भारत रत्न की लिस्ट निकाल के, हैं?
आपको दे दें भारत रत्न।
मुझे नहीं चाहिए जो भारत रत्न के लायक है उनको दो ना। बहुत सारे लोग हैं इस देश में, उनको भारत रत्न नहीं मिला। बाबा भीमराव अंबेडकर को भारत रत्न बीपी सिंह सरकार ने दिया था, CONGRESS ने क्यों नहीं दिया भाई? है?
क्या देश में अंबेडकर के विचारों को अब बहुत तेजी के साथ फैलाया जा रहा है? आप लोग जिस तरीके से काम कर रहे हैं, क्या एकजुट लोग हो पा रहे हैं या सिर्फ आप लोग हिंदू मुसलमान करके हिंदुओं को बांटेंगे?
देखिए, जो बुद्धिजीवी व्यक्ति है, जो पढ़ा लिखा है, शिक्षित है, या जानकार भी जो पढ़ा लिखा भी नहीं, जिसको समझ है, वो देश के संविधान को मानता है, समझे नहीं? और जो हराम की खाने के लिए घूम रहे हैं, समझे नहीं, या दान दक्षिणा पर जो पल रहे हैं, दान दक्षिणा का आरक्षण खा के जी रहे हैं, वो पाखंडवाद को घुमा रहे हैं, हैं समझे?
आप पंडितों को भला बुरा बोल रहे हैं।
यार कौन पंडित? पंडित तो कोई भी हो सकता, कौन ज्ञानी?
ज्ञानी जो है,
ज्ञानी होते तो भीख मांगते क्या?
जिसने जाति बनाई,
अरे भाई ज्ञानी होते तो भीख मांगते क्या, दान दक्षिणा मांगते हैं?
कौन भीख मांग रहा है?
मंत्र मारते कहीं से भी कुछ भी आ जाता। आप मुझे बता दो, धारा 370, अरे भाई भाई धारा 370, अरे मेरी सरकार धारा 370 हट गई।
वही नहीं होते तो शादी नहीं होती आपकी, वही नहीं होती तो शादी नहीं होती आपकी।
कश्मीरी पंडित भटकते कहीं मजनू का टीला, कहीं जंतर मंतर, कहीं हरियाणा में, कभी कहीं कश्मीरी पंडित। तो भाई पंडितों की बात कर रहे हो, पंडितों की सरकार है, सब कुछ है जो कि ये सोचते हैं।
ये सरकार पंडितों की है सिर्फ अकेले।
हाँ, जो आपने कहा, आपके, आपके अनुसार कह रहा हूँ, जिस बात की बात कर रहे हैं, तो उसी मानसिकता के लोग तो इन्हें काय को भटका रहे हैं। अभी कानपुर में वो माँ बेटी कुचल के मार दी गई, तब कहाँ मर गए थे, हैं? मगर ये किसी के नहीं है। BJP का मतलब है व्यापारी जनता पार्टी, समझे, बलात्कारी जनता पार्टी।
अशोभनीय टिप्पणी मत करिए।
हाँ बिल्कुल सच कह रहा हूँ, कड़वा सच है। बलात्कारी जनता पार्टी इसलिए कुलदीप सिंह सेंगर याद आ जाता है, समझे। व्यापारी जनता पार्टी इसलिए कि व्यापार कर रहे हैं।
और भी अच्छे अच्छे नेता है BJP में, AMMITSHAH जी हैं, modi जी हैं, जेपी नड्डा जी हैं।
अरे कौन से कोई क्या किया ना, आज तक पुलवामा के बारे में पता, ना उरी के बारे में पता, ना पठानकोट के बारे में, बिना लड़े देश के जवानों को शहीद करा दिया है। देश के जवानों को बिना लड़े शहीद करा दिया, उन भारत माता के लालों को जो गांव खेत कल्याण से चार चार बजे सुबह पगडंडियों पर दौड़ते हैं, देश की सेना में हम भर्ती होंगे।
उनको बिना लड़े मरवा दिया इनने। तीन तीन जगह हमले हुए, पठानकोट, उरी, पुलवामा।
अरे तो आतंकवादी हमला था, सरकार ने थोड़ी कराया।
है, आप मुझे बताइए उनके। एक बार आतंकवाद ने नहीं कराया तो साढ़े तीन सौ किलो आरडीएक्स आई, आज तक पता चला कहाँ गई वो ईडी सीडी जो इंक्वायरी कराते हैं, विजिलेंस इंक्वायरी और ये सारी इंक्वायरियां, जांच एजेंसियां कहाँ पिछवाड़े में घुस गए सरकार के?
वो तो नेताओं के घरों पर छापे मार कर रही कार्रवाई,
हैं? फिर ये आतंकवादी है ना नेता, वो आरडीएक्स वाले कौन थे? तो उसका पता लगाओ आरडीएक्स कहाँ से आई, इसका पता करो। बंदरगाह पे वो जो, अरे एक बात बताओ यार, एक बात बताओ, एल आई सी का सारा पैसा लगवा दिया, आरबीआई का सारा पैसा लगवा दिया, है भाई Adani भाई एक बात बताओ, जब उनके मित्र हैं, डीएनए चेक होना चाहिए इनका, बिछड़े हुए भाई तो नहीं है दोनों, समझे नहीं?
सब पाकिस्तान ने भेजा था। Adani तो बरी हो गए, अब Adani बरी हो गए।
डीएनए चेक कराओ इनका।
तो क्या हर भाई का डीएनए, अगर एक भाई अपराधी है तो दूसरा भी अपराधी रहेगा, आप ये कह रहे हैं?
एक बात बताओ, आप राष्ट्र को ताक पे नहीं रख सकते, राष्ट्र को बेच नहीं सकते आप, सारे महकमे बेच दिए। आप ये देखिए ना, जैसे संविधान में जो आरक्षण नीति है, लोगों के अधिकारों की बात है, अभी अधिकार और आरक्षण नीति को संविधान के अंदर से खत्म नहीं कर सकते, तो ये क्या कर रहे हैं?
क्या कर रहे हैं?
क्या है प्राइवेटेशन, निजीकरण, समझे नहीं? जब नौकरियां नहीं रहेंगी, प्राइवेट हो जाएगा सबको निजीकरण, तो आरक्षण तो अपने आप खत्म हो जाएगा।
सुधीर चौधरी कहते हैं सरकारी कर्मचारी निठल्ले हैं, ये काम नहीं करने का पैसा लेते हैं और काम करने के लिए घूस।
हाँ बिल्कुल सही कहते हैं, इतने निठल्ले उसके घर में जाके सोते हैं, वहीं रोटी खाते हैं चौधरी के घर में, हम इतने निठल्ले खाली रहते हैं, बेचारों से तो डर रहता है इस मेरे घर में क्यों पड़े रहते हैं, ये तो उससे ही पूछना क्यों पड़े रहते हैं, समझे नहीं? वहाँ लगा रहता है वुमेन मिस्ट्री मीडिया में करने पे, ये मंदिर, ये फलाना, ये ढिकना, नौटंकी है।
जो देखेंगे लोग वही तो दिखाया जाएगा, आप समझ नहीं पा रहे हैं, पूरा देश देख रहा है यही सब।
कौन कौन देखेगा यार? प्रोफेशनल बन गए देश को लूटने वाले, राष्ट्रवाद देशभक्त कोई नहीं है, सब लुटेरे हैं। प्रोफेशनल के चक्कर में देश को बेच देंगे, अस्मिता को बेच देंगे, इसकी इज्जत बेच देंगे। क्रांतिकारियों देशभक्तों ने जो खून बहाया,
विश्व गुरु बन रहा है देश,
विश्व गुरु अभी शुरू भी नहीं हुआ, देश को खत्म होने को आ रहा है इनके शासन में। विश्व गुरु ये बनाएंगे जो मेरे देश को जो बर्बाद करेगा, मेरी भारत माता के टुकड़े करेगा, हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। ये तो गाली दी अभी है, यही तो है, यही तो है धर्म मजहब जात पात के नाम पर लड़ाने, यही तो टुकड़े टुकड़े गैंग है, यही असली टुकड़े टुकड़े गैंग है, ये सरकार टुकड़े टुकड़े गैंग है।
तो टुकड़े टुकड़े करने वाले हैं कौन?
YOGI सरकार, YOGI सरकार, YOGI सरकार ढोंगी सरकार है वो,
डबल इंजन सरकार,
है ढोंगी, ढोंगी सरकार है, समझे नहीं?
माफिया बदमाश थर थर कांप रहे हैं YOGI के आने के बाद।
अरे माफिया, माफिया, माफिया खुद है तो माफिया ही कापेंगे। गैंग बने हुए आपस में गैंगबाजी हो रही है। वो कौन मारा गया था दुबे, गैंगस्टर।
विकास,
हाँ तो उससे पहले देखो ना आप, मुख्यमंत्री बनने से पहले ये भी गैंगस्टर थे, तो पुराना कोई लगा हो रहा और गैंगस्टर तो हैं ये।
ये गैंगस्टर थे। अरे संत महंत को ऐसे मत बोलिए आप, गेरुआ वस्त्र पहनते हैं, कुछ तो लाज करिए।
अरे भाई आप ये हिंदू हैं, आप कौन यार YOGI को आप अरे
हिंदुओं को कितना अपमानित करेंगे आप?
पहले पहले अध्ययन करिए आप। YOGI हिंदू नहीं है ना।
YOGI हिंदू नहीं है।
ये जी अरे भैया गोरखनाथ संप्रदाय से आता है ये, नाथ संप्रदाय से।
दिन रात राम मंदिर के लिए जो लड़ाई लड़ रहा है उसको हिंदू नहीं बोल रहे आप। हाँ,
और नाथ संप्रदाय से ना सनातन को मानता ना इनको मानता, हिंदू सिंधु किसी को भी। ये सब राजनीति वाले हैं। ये जितने गेरुआ फेरुआ नारंगी केसरिया फेसरिया डाल के चोला ये घूम रहे हैं जो, ये कौन है? ये थोड़े क्या दो रुपए का रंग ले लिया, समझे नहीं, कलर ले लिया, पेंट ले लिया, कलई ले ली, समझे नहीं, रंग बिरंगे रंग लगा लिया, मुंह पे बाल बिखेर लिए, बाबा बन गए। लोग डरते हैं इनकी। चैनलों पे देखो, मैन मिस्ट्री मीडिया पे ऐसे ही आते हैं भूत, छोटे छोटे बच्चे रहते हैं, कल बंद कर दो इसको, बकवास कर रहे हो आप। ये देश चलाएंगे, ये राष्ट्र बनाएंगे, हैं?
असली हीरो यही हैं जो चला रहे हैं।
ये असली हीरो ही नहीं है भैया, आप मुझे देखो ना, मैंने कहा ना क्या हुआ इनके हीरो के राज में, क्या हुआ उन्नाव में, क्या हुआ, बलात्कार करा कुलदीप सिंह सेंगर ने, क्या वो क्या, क्या आप क्या बात कर रहे हो, शर्म आनी चाहिए आपको, ये घटना कह रहे हो उसको, समझे?
इतना बड़ा देश है, छोटी छोटी घटनाएं होती रहती हैं।
वो हमारी बहन थी, वो हमारी बहन थी, इस देश की किसी बहन बेटी का बलात्कार होता, हमारी बहन का, माता का, भारत माता का बलात्कार होता है, समझे? अगर मेरी भारत माता है तो ये समझ लो कि जो जिन बहनों का बलात्कार हुआ, चाहे वो उन्नाव की लड़की हो, चाहे मनीषा वाल्मीकि हो, चाहे बुलंदशहर की पिंकी लोधी हो, चाहे वहां का तुम्हारे इसमें बदायूं में जो फांसी पर लटका दी गई तीन चार बहनें, उनकी बात हो, ये भारत माता है। यह बलात्कार किसका हो रहा है? नरेंद्र modi की बहन का बलात्कार हुआ है, नरेंद्र modi की मां का बलात्कार हुआ है, समझे? उन्होंने वोट दिया था नरेंद्र modi को, क्योंकि यही भाषण देता था तो बहन हो और माता हो, तो उन्होंने कहा अरे हमारा तो भैया आ गया, हमारा तो बेटा हो गया। नरेंद्र modi को बेटा और भैया समझ के वोट दिया है।
महिलाओं को बहन मानते हैं वो।
हाँ तो बहन मानते तो उनकी बहन का बलात्कार हुआ, पूछ लो उनसे, जिन बहनों का बलात्कार हुआ उन्हें बहन नहीं मानते थे वो, जिन माओ का बलात्कार हुआ आप क्यों नहीं उगलेंगे जब आप गलत काम हो रहा है तो?
आप इतना आग क्यों उगलते हैं?
इसको न्याय मिला। जिन बातों पे मैंने, जिन बलात्कार की बात आपने, अरे खुशहाल है, अरे अरे भीख मांगने वाले होशियार हैं, पाखंडी खुश हैं, मेहनत का खुश नहीं है।
देश में सब खुश हैं, खुशहाल देश है, मजबूत पीएम मिला, फिर भी आप दुखी घूम रहे हैं।
किसानों की लागत मेहनत का उचित दाम नहीं मिल रहा, एमएसपी की बात हुई थी, मर गया कहाँ गया? एमएसपी क्यों नहीं देता है?
सौ रुपए बढ़ा दिया है एमएसपी में, उन्नीस सौ बीस कर दिया।
एमएसपी क्यों बढ़ा दी?
हाँ,
आप देखो ना खाद पे, ट्रैक्टर पे देखो, और तो और जिस नमक के लिए आंदोलन किया देश के क्रांतिकारियों ने कि अपने देश का नमक खाएंगे हम, उस नमक पे इसने, इस सरकार ने जीएसटी लगा दी। ये सरकार नमक हराम सरकार है, ये भी ध्यान रखना। आटे पे जीएसटी, समझे? जिन्होंने खाद्य पदार्थों पे जीएसटी लगाई हो, वो हुकूमत नहीं है, वो हुकूमत नहीं है, वो सरकार नहीं है, वो दलाल सरकार है, इस देश को बेच रही है।
तो नंदा भाई जो बड़ी बेबाकी के लिए जाने जाते हैं और इन्होंने देखिए खुलकर बात रखी, बहुत ही आग उगलते हैं नरेंद्र modi के खिलाफ, BJP के खिलाफ, क्योंकि इनकी जो विचारधारा है वो नेताजी सुभाष चंद्र बोस से मिलती है और इन्होंने नेताजी से प्रेरित होकर एक पार्टी भी बनाई थी जिसका नाम है जिंदाबाद क्रांति।
बनाई थी नहीं है,
जो फौज बनाई थी आपने, हाँ फौज,
हाँ एक शेर, एक मेरा अपना शेर के माध्यम से कहना चाहता हूँ।
बोलिए
एक शेर है मेरा अपना स्वयं का है कि वो गुलाम बड़े बुजदिल हैं, वो गुलाम बड़े बुजदिल है जो कहते हैं क्रांति बड़ी मुश्किल है और क्रांति हर मुश्किल को आसान बना देती है, तानाशाह कितना भी मजबूत हो उसे खाक में मिला देती है।
बोलिए बोलिए। हमारा देश लोकतंत्र से चल रहा है और संविधान लागू है और यहाँ तानाशाह कोई नहीं है।
तानाशाह है ना, तानाशाही तो चल ही रही है, देख नहीं रहे हो किसको न्याय मिल रहा है? तानाशाही नहीं मिल रही है। आपने कहा कि जहां मर्जी एजेंसियां बैठ रही हैं, जहां मर्जी ईडी सीडी पहुंच जाती है, है कुछ भी पहुंच जाता है। आप देखो ना, वो जो जिसका डिपर इतना ऐसे ऐसे हिलता है एक डिपर, वो वो कहता था पैंतीस रुपये लीटर तेल मिलेगा, समझे? ये बाबा है, व्यापारी है।
रामदेव को कह रहे हैं आप?
हाँ, गाली निकलती है इनके मुंह से, तो ऐसों के लिए गाली निकलेगी और क्या निकलेगा? जनता के साथ धोखा किया इन्होंने। जितने भगवाधारी थे, जो इनके ग्रंथ उठा के थे, जितने भगवाधारी थे, जो भगवा पहन के आया वो धोखा करा उसने। रावण भगवा पहन के आ गया, सीता को उठा के ले गया, भिक्षाम दे ही ले गया सीता को। कृष्ण भगवा पहन के आए, कर्ण के कवच कुंडल छीन के ले गए। तो जिसने भी भगवा पहन के आया उसने धोखा किया। और ये भगवा है भाई, भगवा वो भाव का था, भावनाओं का था, समझे नहीं, विचारधारा का था, समता मूलक समाज का था, भाईचारे का था, जीव और इंसानों में कोई भी नफरत नहीं थी, समझे?
भगवा तो बुद्ध ने भी पहना था।
समता मूलक समाज की बात की उन्होंने, सबको एक रास्ता दिया उन्होंने, कभी नहीं कहा मैं भगवान हूं, है? इन पाखंडियों सबको भगवान बना दिया।
तो ये नरेंद्र भाई नंदा जी हैं, जिनकी अपनी पार्टी है जिसका नाम है जिंदाबाद क्रांति पार्टी। और पहले ये पार्टी हमने आपको बताया कि ये फौज इन्होंने बनाई थी और आपकी फौज अभी भी है, अभी भी इनकी एक फौज, ये वर्दी पहन के पाँच हज़ार सिपाही हैं, ये वर्दी है, इसी वर्दी में ये काम करते हैं।
जी अभी भी है, बिल्कुल ये वर्दी पहन के चलते हैं, पांच हजार सिपाही हैं मेरे और इसी वर्दी में काम करते हैं हम लोग। हाँ, क्योंकि देश के अंदर
नंदा भाई की जो बातें आपने सुनी, इन्होंने कहा है कि ये सरकार तानाशाही सरकार है, ये सरकार राष्ट्रवादी नहीं है, हम लाएंगे असली सच्चा राष्ट्रवाद। आप क्या सोचते हैं, क्या वाकई आप
अब भ्रांतिकारी नहीं, क्रांतिकारियों की सरकार चाहिए, भ्रांतिकारियों को नहीं, क्रांतिकारियों की, जो भ्रमित करते हैं लोगों को धर्म, मजहब, जात पात और जिहाद के नाम पर, समझे? ऐसे राक्षसों का हम बंद करने आएंगे। और ये भारतीय जनता, जो भारत की असली जनता है, ये भारतीय जनता नहीं तो पाखंडी जनता है जो सरकार हमारे ऊपर बैठी है, हमारे हक और अधिकार छीन रही है। हम अपने हक, हक और अधिकार नहीं छीनने देंगे और ना ही संविधान पे जो कुठाराघात हो रहा है, संविधान से चल रहा है देश, है समझे?
कौन संविधान को क्षति पहुंचा रहा है?
पहुंचा नहीं रहे, हमारे अधिकार छीन रहे, हर चीज में अधिकार छीन रहे। आरक्षण नीति खत्म कर दी, ओबीसी की कहानी करी, मध्य प्रदेश में करी कि नहीं करी? आप कहां कहां नहीं देख रहे हो ओबीसी की क्या स्थिति है? आप जनरल जनरल वो करते हैं, ओबीसी आज की डेट में सबसे महाजनरल वाला है। आप मुझे बताओ कहां चल रहा है? जनरल वालों को तब भी दस परसेंट आरक्षण मिल गया, मगर वो अपने को कहेंगे नहीं आरक्षण वाला, मगर ओबीसी महाजनरल वाला उसको कुछ नहीं मिल रहा। अब रही गाय माता की बात, गाय माता गाय माता गाय माता गाय माता कौन है भाई?
चलिए इस पर हमने बात कर ली है।
मैं मैं इसमें अभी थोड़ी जल्दी बता दूं, हम कौन है, ओबीसी वाले कौन है, एससी कौन है इस गाय माता के बीच में?
हाँ हाँ बता दीजिए।
हमें तो बताया जाता है गाय माता गाय माता। और सांड कौन है? सांड है पाखंडी, सांड है पाखंडी। और हम कौन है गाय के बीच में? बैल, समझे? हम तो गाय माता माने कि हम गाय माता के, हमारी माता है और हम बैल हैं। और हम बैल कौन से? खस्सी, सिर्फ खेत जोतते रहे जिंदगी भर, खेत जोत जोत के काम करते रहे और सांड को छुट्टा छोड़ दो।
अब देखिए हमारा देश है लोकतंत्र, ठीक है, संविधान से चल रहा है। अब आप कोई विचारधारा लाइए, हो सकता है आपकी विचारधारा से पूरा देश जाग जाए। ये लोकतंत्र है, आपने पार्टी भी बनाई है, देखते हैं क्या होता है। अब 2024 में क्या पीएम नरेंद्र modi बनेंगे या कोई और बनेगा, ये तो भविष्य का सवाल है। लेकिन आप क्या सोचते हैं? नंदा भाई ने जो बातें कही हर मुद्दों पर, संसद पर, हिंदू राष्ट्र पर, यूपी में काबा पर, तमाम मुद्दों पर, बागेश्वर धाम पर खुलकर बात की, गाय पर बात की, इनकी बातों से आप कितना इत्तेफाक रखते हैं? अपनी राय जरूर दीजिएगा। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।